Hello everyone, welcome back to my channel Smartiee zone. So guys, ESIC MTS की मेन एग्जामिनेशन खत्म हो चुकी है। इस वीडियो में बात करेंगे इसके कट ऑफ के बारे में, ऑल्सो बात करेंगे यहाँ पर इसके रिजल्ट डेट के बारे में कि आपका रिजल्ट कितने दिनों में आएगा और क्या आपका यहाँ पर सेफ स्कोर रह सकता है, कितने नंबर वाले को यहाँ पर आगे की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, यानी कि जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उसके बारे में सोचना चाहिए। तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने दोस्तों में। सबसे पहले बात करते हैं कट ऑफ के फैक्टर के ऊपर कि कौन कौन से फैक्टर पर कट ऑफ आपका डिपेंड करता है। तो सबसे पहले बात कट ऑफ डिपेंड करता है वैकेंसी कितनी है, ठीक है, और कितने नंबर ऑफ़ स्टूडेंट ने यहाँ पर एग्ज़ाम दिया है, क्या लेवल ऑफ एग्ज़ाम रहा है, ठीक है, और यहाँ पर फैक्टर है जो आपका कैंडिडेट के अटेम्प्ट है वो क्या रहे हैं, ठीक है। तो अगर वैकेंसीज़ की बात करें, वैकेंसी कितनी थी, वैकेंसी यहाँ पर 1948 थी, ठीक है, यानी कि 1948 टोटल वैकेंसी थी और इसके 20 गुना कैंडिडेट यानी कि 19,000 से ज़्यादा कैंडिडेट मेन एग्जामिनेशन के लिए बुलाए गए थे, उनका एडमिट कार्ड जारी किया गया था। अटेंडेंस की बात करें तो आप मान के चलो कि यहाँ पर अटेंडेंस 80% ही रहेगा, 80 टू 90%, उससे ज़्यादा अटेंडेंस रहती नहीं है, ठीक है। तो 15,000 के अराउंड आप मान के चल सकते हो टोटल कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया होगा और 2000 के अराउंड यहाँ पर वैकेंसी, 2000 नहीं, आपका वैकेंसी जो है 1948 है, ठीक है, 2000 नहीं है, 1948 वैकेंसी है और इतने नंबर ऑफ़ कैंडिडेट मान के चल सकते हैं कि एग्ज़ाम में अपेयर हुए हैं। अगर हम बात करें कंपटीशन लेवल की, लगभग एक सीट पे 8 कैंडिडेट फाइट करेंगे, ठीक है, ये आपका कंपटीशन लेवल है। वही हम बात कर रहे हैं यहाँ पर जो आपकी लेवल ऑफ एग्ज़ाम थी वह कैसी थी। तो ओवरऑल अगर यहाँ पर देखा जाए तो मॉडरेट लेवल का एग्ज़ाम है, ठीक है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो बहुत सारे कैंडिडेट का कहना है कि पेपर जो था थोड़ा सा कैलकुलेटिव था, जो टाइम जो था वो मैनेज नहीं हो रहा था। जैसे हम देखें कि यहाँ पर 200 क्वेश्चन है, ठीक है, मेन एग्जामिनेशन यहाँ पे क्या होता है, 200 क्वेश्चन है, तो यहाँ पर टाइम भी ज़्यादा लगता है क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। भले अगर आपका क्वेश्चन उतना हार्ड नहीं भी आ रहा हो लेकिन आपको वहाँ पर टाइम तो लगता है, ठीक है, एक क्वेश्चन को सही करने में। मेन प्रीलिम्स की बात करें तो उसमें क्या था, एक नंबर का, दो नंबर का एक क्वेश्चन था, उसमें सिर्फ 100 क्वेश्चन सॉल्व करने थे, 200 मार्क्स आ रहे थे, यहाँ पर 200 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ठीक है। तो टाइम टेकन थोड़ा सा ये हो जाता है और थोड़ा सा यहाँ पर कंसंट्रेशन भी बिगड़ जाता है जब आप यहाँ पर 200 क्वेश्चन रेगुलर यहाँ पर सॉल्व करो तो, ठीक है। तो लेंथी प्रोसेस थोड़ा सा रहता है। तो ओवरऑल पेपर की बात करें तो मीडियम लेवल का आपका पेपर था, यानी कि मॉडरेट लेवल का आपका पेपर था, ना तो ज़्यादा हार्ड था ना ही ज़्यादा ईजी था। अब कैंडिडेट की अटेम्प्ट की बात करते हैं, कैंडिडेट ने कितने अटेम्प्ट किए हैं, क्या यहाँ पर एक्यूरेसी है। तो देखो सबसे पहले अटेम्प्ट की बात करते हैं, तो ये मैंने ऑडियंस पोल लगाया था, यहाँ पर आप देख सकते हो 39% कैंडिडेट है जो 160 से 170 क्वेश्चन सही कर रहे हैं, ठीक है, इतना उनका कहना है कि वो सही कर रहे हैं। बाकी आप 70 प्लस वाले को देखो तो सिर्फ 13% लोग हैं। तो ये जो आपको पोल देखने को मिला है बिल्कुल सही पोल है। और अगर हम बात करें ओवरऑल यहाँ पर जो कैंडिडेट बोल रहे हैं कि मैंने 180 कर दिया है, तो देखो एक्यूरेसी भी मैटर करता है। अगर आपका एक्यूरेसी 90% है, ठीक है, अगर मान के चलो कि आपका एक्यूरेसी 90% है तो यही स्कोर आपका घट जाएगा, घट के 170 के अराउंड आ जाएगा, ठीक है, 170 के अराउंड आ जाएगा।
अगर आपका एक्यूरेसी ठीक ठाक नहीं है, लाइक 80% या एक्यूरेसी, तो इससे भी नीचे जा सकता है, ठीक है। तो अगर आपने एक्यूरेसी के साथ उतना 170 के आसपास कर लिया तो आपके चांसेस है कि आप आगे के स्टेज के लिए जाओगे। अगर हम यहाँ पर एक एनालिसिस के थ्रू बात करें यूआर की, ओबीसी की, क्या यहाँ पर सेफ स्कोर रहेगी। जो भी यूआर कैंडिडेट है अगर वो यहाँ पर एक सौ अड़सठ से लेकर एक सौ बहत्तर कर रहे हैं, ठीक है, एक्यूरेसी यहाँ पर अच्छी खासी होनी चाहिए, 90 से ऊपर होना चाहिए, तभी आपका यहाँ पर चांस है। अगर एक्यूरेसी अच्छी नहीं रहेगी तो बहुत कम चांस रहता है, क्योंकि 80% मान लो कि आपको क्वेश्चन सिर्फ सही है तो निगेटिव हो गया वो अलग, जो आपके क्वेश्चन गलत है उसका नंबर तो जुड़ेगा नहीं, ऊपर से आपका नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखना है। तो एक सौ अड़सठ से एक सौ बहत्तर के बीच अगर आप एक्यूरेसी के साथ यहाँ पर क्वेश्चन अटैम्प्ट करके आओ सही सही, तो बिल्कुल आपके चांसेस है कि आप आगे के स्टेज के लिए जा रहे हो। वही हम बात कर ले ओबीसी की, तो ओबीसी में जिन कैंडिडेट ने 165 प्लस करा होगा बिल्कुल उनके चांसेस है आगे जाने के। एस सी एस टी की बात करें, एस सी की बात करते हैं सबसे पहले, ठीक है, एस सी और एस टी की दोनों की बात करें, ज़्यादा यहाँ पर डिफरेंस रहता नहीं है। 155 से लेकर 160 के बीच अगर सही हो रहे हैं तो बिल्कुल आपके चांसेस है आगे के स्टेज के लिए क्वालिफाई होने के लिए, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर एक्सपेक्टेड कट ऑफ एक सेफ स्कोर में आपको बता रहा हूँ कि क्या आपका यहाँ पर सेफ स्कोर रहेगा। जो कैंडिडेट के अटैम्प्ट यहाँ पर शेयर करे गए हैं, रिव्यू शेयर करें, उसके बेसिस में आपको यहाँ पर ये कट ऑफ एनालिसिस बता रहा हूँ। तो ये कुछ आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकता है। यही हम बात कर ले आपका रिजल्ट डेट के बारे में, तो विद इन वन मंथ में आपका रिजल्ट आता है, 30 से 35 दिनों में आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। यानी कि हम मान के चले कि अभी आपका 5 जून को एग्ज़ाम हुआ है तो 10 जुलाई तक आप, आपका जो यहाँ पर रिज़ल्ट है वो रिलीज़ हो जाएगा, ठीक है। 10 जुलाई तक आपका ESIC MTS की मेन एग्जामिनेशन की जो रिजल्ट है वो भी आ जाएगी। और यूडीसी के रिजल्ट देखें तो अभी तक आए नहीं है, तो जून के दस जून तक आप मान के चलो, ठीक है, 10 जून तक आपका ESIC UDC का भी रिजल्ट आ जाएगा। और MTS की जो रिजल्ट है वो जुलाई में आपको देखने को मिलेगा, 10 जुलाई से पहले पहले, ठीक है। तो ये आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, इस वीडियो को यहाँ से शेयर कर देना अपने दोस्तों में। ऑल्सो अपना स्कोर जरूर से कमेंट करना कमेंट सेक्शन में, मैं आपको जरूर से रिप्लाई दूंगा क्या आपके यहाँ पर चांसेस है। तो मिलते हैं गाइस अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.